अस्सलाम वालेकुम गाइस, this is Qasim. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप blocks checkout को classic checkout में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल ये एक चेकआउट का पेज है और ये ब्लॉक्स एडिटर के थ्रू बना हुआ है, ठीक है। तो हमने इसको classic checkout के अंदर कन्वर्ट करना है जो कि डिफ़ॉल्ट चेकआउट का पेज होता है। इसकी वजह यह है कि कोई भी अगर कस्टमाइजेशन चेकआउट के पेज पे करनी है तो वो इस पे मुमकिन नहीं है। ये जो न्यू वाला चेकआउट है जो कि ब्लॉक्स एडिटर के थ्रू बना हुआ है, ठीक है। तो कोई भी कस्टम हुक जो है वो इसके ऊपर काम नहीं करती, तो इसको हमने classic checkout पे कन्वर्ट करना है और उसके बाद ही हम कस्टम वर्क जो है चेकआउट के ऊपर कर सकेंगे, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे मैं इसका सोर्स कोड दिखाऊं तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये देखें block W C block WooCommerce block components use करके चेकआउट को क्रिएट किया हुआ है। तो इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे classic checkout में, तो let's go to admin panel, ठीक है। यहाँ पे आपने आना है और यहाँ पे आके अपीयरेंस के अंदर एडिटर पे आपने जाना है। एडिटर पे आप जाएंगे तो साइट एडिटर जो है थीम जिसको सपोर्ट करता है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम टेम्पलेट सेलेक्ट करेंगे और टेम्पलेट के अंदर यहाँ पे कस्टम में हमारे पास ये चेकआउट है और ये चेकआउट बना हुआ है ब्लॉक एलिमेंट्स के थ्रू, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे मैं किसी एक पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे राइट साइड पे ये ऑप्शंस आ गई हैं आपके पास। जैसे कि ये मैं इस पर क्लिक किया तो ये देखिए यहाँ पे ये सारी डिटेल शो हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप लेफ़्ट साइड पे ये चीज़ें देख रहे हैं, तो ये ब्लॉक एलिमेंट्स हैं जो चेकआउट के लिए यूज़ किए हुए हैं, ठीक है। इसको हमने ये ख़त्म करके चेकआउट को classic checkout में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे राइट साइड पे ये देखें, यहाँ पे ये ऑप्शन आ रही है, इसको आप कन्वर्ट कर सकते हो स्विच टू classic checkout, यहाँ पे ये ऑप्शन आ रही है, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये एक वार्निंग दे रहा है कि अगर आपने कोई भी चेंजिंग की हुई है, कोई भी अपडेट की है, तो वो एलिमेंट्स की अपडेट जो है वो ख़त्म हो जाएगी और क्लासिक जो डिफ़ॉल्ट चेकआउट है जो है वो डिस्प्ले होगा फ्रंट एंड पे, ठीक है। तो इसलिए you have to make sure कि आप ये चेक जो कन्वर्ट करना चाह रहे हो ये इसलिए है ताकि आप कस्टम वर्क कर सको, ठीक है। अदरवाइज़ यहाँ से भी आप चेंजिंग कर सकते हो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा स्विच पे, तो यहाँ पे देखें classic checkout, ये एक classic checkout का व्यू आ गया हमारे पास, ठीक है। इसको मैं अब सेव करूँगा, सेव कर लिया। अब हम जाएंगे फ्रंट एंड पे। पहले ये वाला व्यू था, ठीक है। फ्रंट एंड पे जाएंगे तो हमें डिफ़ॉल्ट वाला चेकआउट जो है वो डिस्प्ले होना चाहिए अब। तो अभी आप देखें ये डिफ़ॉल्ट चेकआउट ये वाला है, ठीक है। जो इनपुट फील्ड्स हैं वो शो नहीं हो रही, तो इसका हम लेआउट सेट कर लेंगे बाद में। जो इनपुट फील्ड है उन कलर जो है वाइट करके जो डिफ़ॉल्ट जो चेकआउट है फिर वो हमें व्यू होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये डिफ़ॉल्ट ही है बाय डिफ़ॉल्ट है, लेकिन इसकी इनपुट का कलर जो है वो अभी ब्लैक है और इस वजह से जो है हमें ये नज़र नहीं आ रहा। तो यहाँ पे अगर मैं इसको बैकग्राउंड चेंज कर लेता हूँ, तो इस तरह का जो है ये हमारे पास डिफ़ॉल्ट जो चेकआउट है ये हमें व्यू होना शुरू हो गया। इस चेकआउट को हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं कस्टम कोड के through. I hope you understand this, and so if you have any question you can leave comments, uh, and I will get back to you as soon as possible. Thank you.